हेलो गाइस वन सकेंज चोधरी अमडियेशन क्लासेस पर तो बारती जो वाई उसे ना है उसके जो रैली की भरती चल रही है आपके देखा जाए तो ओडिसा सेंटर पर वहीं गुज़रात और करनाटक तीन राजियों में समय रैली चल रही है और आने वाले समय में तीन राजियों में रैली की वरती होने वाली आपका बिहार राजिस्तान और सासाथ में हर्याना में भी रैली की वरती होने वाली है तो बहुत सारे केंडिट के मन में डाउट है 28 तारीक अधारत कल तक रेजिस् इंडियन एरफोर्स का जो रेली की वर्थी के लिए वक्त कवाने वाला है तो मैं आपको इलिए बताता चलूं कि इंडियन एरफोर्स की जो रेली की वर्थी है 9 अक्टूबर से प्रारम होकर और 19 अक्टूबर तक चलने वाली है तो लगबक आई होप 4-5 दिन पहले आपका इंडियन एरफोर्स का जो एडिमेट का रहे लिए रेली की वर्थी का वाँ सो कर दिया जाएगा तो आप बिलकुल निश्चिन्त होकर तैयारी करते रहें क्योंकि आपका सबसे पहले पी एफटी ही कराई जाएगा पी एफटी में आपको बताता चलूंकि पी एफटी में तो आपको 10 पुसप लगाने पड़ते हैं देखा जाए तो और 10 आपके सिट अप होते हैं और 20 आपके स्क्राइट से होते हैं तो यह भी यह भी आपके में रॉल अदा करने वाले हैं जिस प्रकार आपके लिए महतपूर है जीडी उतना ही महतपूर है आपके लिए तो देखाज़े तो प्रते एक टर्म अपने आप में बहुत ही महत्पूर है और एक-एक से जुड़कर ही अप आगे बढ़ते हो जिस परकार एक साइकल की चैन होती है कड़ी से कड़ी बिढ़ी रहती है तभी साइकल चलती है इसी परकार देखाज़े तो ऐसे ही अपने आप में जवेंट होती है सबसे पहले आपका PFT होगा यदे PFT में आप रणिंग को क्लियर कर गई तो आपको सिट अप, स्क्वार्ट सब और पुसप लगाने का मौका मिलेगा यदे आप PFT को क्लियर कर जाते हैं तो आपको रिटेन एक्जाम में बैठने का मौका मिलेगा यदे आप रिटेन एक्जाम को क्लियर नहीं कर पाते हैं यदे आपने PFT क्लियर किया है तो आपको वहीं से वापस भेज दिया जाएगा तो आपके लिए उतना ही मैथ पूर्ड रिटेन एक्जाम है रिटेन एक्जाम को जैसे ही आप क्वालिफई करते हो आपको तुरंती 81 के लिए क्वालिफई किया जाता है जैसे आपको 81 अर्थार्द आपका SIT होता है सिच्वेशन रियक्षण टेस्ट और सिच्वेशन रियक्षण टेस्ट में जैसा कि आपको मालू है 45 इन 30 मिनट में करने पड़ते हैं जब क्या आपका 82 होता है गुरुप डिसक्रसन देगा जाए तो आपको पहले आपको इंट्रो देना होता है और जो टॉपिक आपको वहा नजर अंदाज ना करें किसी को भी हलके में ना लें क्योंकि प्रतेक टर्म ही अपने आप में बहुत महत्पूर्ण है यह आप एक टर्म को पास कर जाते हो और अगले टर्म को फैल कर जाते हो आपको तुरंत ही इंडियन एरफूर्स द्वारा तुरंत ही वहाँ से वापस भीज दिया जाएगा तो आपको बताता चलूँ फिर से का आपका जो एडमिट कार है लगवक चार से पांस दिन पहले आपको एडमिट कार सो कर दिया जाएगा अर्थार्थ बोला जाए तो आपका नौक टूवर से रैली प्रारम होने वाली और आपका जो एडमिट कार है वह पांच से छे अक्टूवर को डेफिनेटली सो कर दिया जाएगा तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर त्यारी करते रहें आपको रिटेन एक्जाम की भी त्यारी करनी है साथ साथ में जीडी और साथ में पी एफटी की भी त्यारी करनी है तो राजिस्तान, हर्यारा और जो केंडिड बिहार से बिलॉंग करते हैं उनके लिए बहुत ही best of luck आपके लिए बहुत ही सुनेरा मौका है आप इस मौके को अपने आसे जाने ना दें क्योंकि आपने देगा था कि रजिटेशन के समय काफी समय लगा था केवल दो तिन ही हमको मिले थे, हम इतने परेशान हुए थे के बहुत ज़्यादा लेकिन आप इन सभी सवालों को मन में ध्यान रखते हुए आप अपने जो एक्जाम है उसकी तियारी करें और आई होप अपने एक्जाम को क्लियर भी कर पाएंगे तो थेंक्स वाचिंग फर दिस वीडियो और साथ साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें